उत्तर प्रदेश के बरेली के सुभाष नगर थाना क्षेत्र में बदायूं रोड पर स्थित मेघांश अस्पताल में अचानक हुई चार मौतों से हड़कंप मच गया है। मृतकों के परिजनों ने अस्पताल और डॉक्टर पर इलाज में लापरवाही बरतने के गंभीर आरोप लगाए हैं। वहीं डॉक्टर अपने ऊपर लगाए गए आरोपों को निराधार बताया है। सुभाष नगर थाना क्षेत्र के मेधांश हॉस्पिटल में हुई अचानक मौतों से तीमारदारों में बेचैनी का माहौल बना हुआ है। कैंट थाना क्षेत्र के चन्हेटी की रहने वाली प्रसूता प्रियंका बीस वर्ष और उसके बच्चे की डिलीवरी के बाद मौत हो गई। प्रियंका के देवर प्रेम शंकर ने अस्पताल के डॉक्टरों पर दोनों मौतों के संबंध में लापरवाही का आरोप लगाया है। सिरौली थाना क्षेत्र की शिवपुरी की मिथिलेश तीस वर्ष को छह अक्टूबर को अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां प्रसूता ने एक बच्चे को जन्म दिया था। बच्चे की मौत हो गई थी। वहीं उपचार के दौरान महिला की भी मौत हो गई। परिवार वालों ने डॉक्टर पर लापरवाही का आरोप लगाया है। उन्होंने बताया कि अस्पताल ने इलाज के नाम पर दो लाख तीस हजार रुपए ले लिए हैं। परिजनों का आरोप, हर दो घंटे पर डॉक्टर दवा मंगवाते थे, दवा कहाँ जाती थी कुछ पता नहीं। साथ ही अस्पताल स्टाफ परिजनों को मरीज से मिलने भी नहीं देता था। मृतक महिला के परिजन ने बताया कि अस्पताल वालों ने उनसे रात में बर्फ भी मंगवाई थी, बोले मरीज को लगेगी। सुबह अस्पताल वाले बोले उनके मरीज की मौत हो गई। दो दिन पूर्व अवनीश कुमार पिता शिवलाल निवासी मोहम्मद नगर सुलेरा थाना मूझा झाग बदायूं को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। परिजनों ने बताया अवनीश को बुखार होने के साथ लगातार बोलने की परेशानी की दिक्कत थी। डॉक्टरों ने उसकी तबीयत को बिगड़ता देख नाक में नली डाली थी, जिसके बाद उसकी हालत और खराब हो गई। बाद में अवनीश को आई सी यू में शिफ्ट किया गया। वहीं अवनीश के परिजनों का आरोप है कि अवनीश की आई सी यू में मौत हो चुकी है, पर डॉक्टर पैसा बनाने के चलते उसे मृत नहीं बता रहे हैं। सुबह चौथे मरीज की भी मौत हो गई। उसको डॉक्टर ने अस्पताल के दूसरे गेट से बाहर निकाल दिया। इलाज के रुपए माफ कर दिए थे, इसलिए परिवार वाले शव को चुपचाप ले गए।
आगे आओ।
हाँ,
प्रेम शंकर।
कहाँ के रहने वाले हो?
करेली।
क्या हुआ बताएं?
ये मैं चार तारीख को नॉर्मल यहाँ लेके आए थे सिर्फ चेकअप कराने के लिए। इनने यहाँ दिखा दिया था इमरजेंसी में। वो ये कहने लगे इमरजेंसी है, आई सी यू में। हमें आई सी यू में हो जाएगा, चलो आई सी यू में कर देंगे। उसके बाद में दो दिन आई सी यू में एंटीमीटर पर रखा था, दो दिन रखा था। उसके बाद में नॉर्मल दिखाने के बाद ये जनरल वार्ड में इनने करा था कल। दो दिन तो जनरल में पहले करा था जब लेके आए थे, उसके बाद में करा था यहाँ जनरल में ऊपर आई सी यू में। दो दिन वेंटिलेटर पे थी, ऑक्सीजन पे नहीं थी। उसके बाद जनरल में कराने के बाद ये बोल पैसे इनने जमा कराए थे पहले, बोले जब हाथ लगाएंगे जब पैसे जमा कर दोगे। हमने पैसे जमा कर दिए थे, तीस हज़ार रुपये इनने जमा करवाए थे, पैंतीस बोले तीस हज़ार रुपये जमा करे थे कल ही। उसके बाद जनरल में आने के बाद बिल्कुल नॉर्मल थी, पूरी रात बोली है चाली है सो कुछ। दो बजे ऐसे बारह बजे टाइम पे पानी भी पिलाया था, सब बोल चाल नहीं, लैटरिन उठनी सब उठ उठ बैठी, सब उठ बैठी थी खुद करके। बीमारी कोई नहीं, बच्चे का दिक्कत थी, डिलीवरी डिलीवरी थी।
बच्चा पेट में ही खत्म हो गया था। इनने फिर भी दो दिन बाद ऑपरेशन कराया।
क्या लग रहा है किसकी लापरवाही है? क्या
लापरवाही अस्पताल वालों की, डॉक्टर की लापरवाही है।
क्या गलत इंजेक्शन लगाया?
ये इनने एक वही टाइम पे इंजेक्शन लगाया, उसके बाद में हालत और डाउन गिरती ही चली गई।
कितने लोग खत्म हुए आज?
आज चार से पांच लोग खत्म हो गए। हाँ जी, और दवाई दवा चुरा रहे हैं, दवाई भी चोरी हो रही है।
क्या नाम है तुम्हारी पत्नी का?
मेरी पत्नी नहीं, भाभी है, उनका नाम है प्रियंका। हाँ जी, हाँ जी।
आपकी भाभी है?
और लाल फाटक चनेडी। और ये देखो, प्राइवेट में कभी पानी पे ताला लगाया जाता है?
आप देखिए पानी
अब भी ताला लगा हुआ है, अब भी ताला लगा हुआ है। पानी पिएगा, पैसा जब यहाँ खर्च करा है, पानी पीने कहाँ जाएगा?
ठीक ठीक है। क्या नाम है तुम्हारा?
मेरा नाम महेश मौर्य है। महेश मौर्य।
क्या हुआ आपकी पत्नी को?
मेरी पत्नी को थोड़ा पेट में दर्द था, ऑक्सीजन की कमी मालूम पड़ रही थी थोड़ी सी, विशेष ज़्यादा कोई ऐसा रोग नहीं था। फिर मैं घर से लेके आया था यहाँ पे। इन्होंने कहा चलो इमरजेंसी है। मैंने बोला इमरजेंसी क्यों है? ये बोले नहीं इमरजेंसी है। फिर ये इमरजेंसी में ले गए। बोलती हुई आई थी मेरी पत्नी, उस रास्ते में बोली थी मुझे पेशाब लगी है, तो मैंने यहाँ पे आके लवारे यहाँ तो मैं गैनी में आके पेट्रोल पंप में पेशाब पिलाई थी बिठा के इसके लिए। उसके बाद में यहाँ लेके आया, फिर ये इमरजेंसी में ऊपर ले गए। ऊपर ले जाने के बाद इन्होंने ज़बरदस्ती नाकों में नली डाल के और इधर उधर सारे तरफ में इन्होंने चूस ये निब डाल के दवाई चलाने लगे। उसके बाद में तब से मेरी पत्नी बोली नहीं है। और मैंने इनसे बोला था कि मेरी पत्नी का अगर टाइम आ रहा है तो डिलीवरी कर दो या फिर ऑपरेशन से डिलीवरी कर दो। तो ये ये बोलने के लिए कि अभी टाइम नहीं है। फिर उसके बाद में इन्होंने बोला चलो एक खून ले आओ थोड़ा सा, एक पौंड, नौ पौंड खून था मेरी पत्नी, नौ पौंड एक पहले से ही। अगर डिलीवरी सादा होती तब भी खून बहुत था और अगर ऑपरेशन से होती तब भी खून बहुत था, नौ पौंड बहुत होता है। फिर मैं रात में एक पौंड खून लेके आया, दस पौंड कुछ खून हो गया। फिर उन्होंने ऐसी पता नहीं कौन सी दवा लगाई, फिर हालत इनकी खून चढ़ते हुए बिगड़ी थोड़ी सी। बिगड़ने के बाद में फिर ये बोल रहे थे कि चलो हम ऐसे ही कर देंगे बच्चा। जब और बोलने के लिए कि बच्चा मर गया और बच्चा जीवित था पेट में। फिर इन्होंने इतनी गर्म गर्म दवा लगाई थी इसके अंदर जिससे बच्चे की मौत हो गई।
अब क्या लग, क्या लग रहा है तुम्हें, अस्पताल की लापरवाही है क्या?
और अस्पताल की लापरवाही है। और जो पाँच सौ रुपये का इंजेक्शन आप कहीं से ले लो वो दो हज़ार पचास का है। अब भी आप बिल में देख सकते हैं, बाहर से पाँच सौ रुपये का मिलेगा।
कितना रुपया खर्च हो गया आपका?
लगभग ढाई लाख रुपये, दो लाख से ऊपर, ढाई के लमसम हो गया रुपया खर्च।
बता रहे हैं कि यहाँ के की परिजन हंगामा कर रहे हैं, तो क्या क्या कहना है?
हमारा ये कहना है हमारा मरीज तो वापस नहीं आता, पहले तो ये अस्पताल सील होना चाहिए।
बच्चा जिंदा पैदा हुआ मरा हुआ?
बच्चा इन्होंने दवा लगा के मार दिया, अभी हाथों से बच्चा खेचा। आज लगभग इसमें तीन मौतें हो गई हैं और एक ऊपर इमरजेंसी में रखे हुए, उसको ये नहीं बोलना है, उसको ये नहीं बोलना है कि तुम्हारा बच्चा मर गया, वो तो जवान था, कल आया था, चलता फिरता आया था, इसलिए नहीं बोलना कि चार में गिनती आ जाएगी। अंदर जाकर आई सी यू में देखो वो भी मरा हुआ पड़ा है।
फिर इन्हें मना मना करते हैं कि देखिए लोगों का कहते हैं।
बाबूजी आपका क्या नाम है?
हमारा नाम शिवलाल।
क्या हुआ है बताओ घटना?
बुखार आया कुछ और कुछ नहीं। हाँ, बुखार में जिन्हें भर्ती करा, भर्ती परसों परसों तो ऐसे फिर तबीयत ना बताते हैं कि तबीयत सही है, वेंटिलेटर में लगाते हैं, जाने देते ना है किसी को, बहुत कम जान देते हैं, बहुत कम।
कौन था आपका, क्या उम्र थी?
हाँ?
कौन था आपका?
हमारा बेटा था।
कितनी उम्र थी?
हाँ, उसकी चौबीस साल उम्र।
तो बेटे की डेथ हो गई। तो क्या मानते हैं लापरवाही हुई है?
लापरवाही है, मैं जितना करिए पैसे में तो पर्ची दिखा दूँ तुम्हें।
क्या चाहते हैं अस्पताल अस्पताल सील होना चाहिए आपका?
हाँ, सील होना चाहिए।
डॉक्टरों की गिरफ्तारी।
हाँ, इसमें चार वो खत्म हो गया।
क्या पोजीशन है बेटे की?
परसों परसों का तारीख
क्या बताया था? डेंगू बताया था, मलेरिया?
हाँ, डेंगू बता ना बताते डेंगू है कि मलेरिया है, नहीं अंत ले जाओ, दवाई लगाए पड़े हैं।
दवाई लगाए पड़े,
आपका नाम क्या है?
डॉक्टर नंदा चौधरी।
डॉक्टर साहब, जानना चाहेंगे आज यहाँ पर अस्पताल में काफी हंगामा हो रहा है, लोग कह रहे हैं कई मरीजों की मौत हो गई है, कितने मरीजों की मौत हुई है, पूरा मामला क्या है?
सर मैं आपको स्पष्ट कर दूं सर मैं स्पष्ट कर दूं कि आज छः बज के बीस मिनट पे एक पेशेंट की डेथ हुई जिसका नाम था प्रियंका। ठीक है सर, प्रियंका मेरे पास जब आई थी उसके दोनों फेफड़ों में निमोनिया था, उसको सेप्टिक फैला हुआ था, बच्चा पेट में मरा हुआ था, उसके प्लेटलेट काउंट कम थे। आप जानते हो उस समय प्लेटलेट की बहुत बड़ी दिक्कत चल रही है। प्लेटलेट काउंट उसके फोर्टी फाइव थाउजेंड थे, उसका हीमोग्लोबिन चार ग्राम था मात्र। ठीक है सर, उसका जो है इमरजेंसी में उसे वेंटिलेटर पे लिया गया। पेशेंट को वेंटिलेटर लेने के बाद जब उसकी हालत बिगड़ रही थी, उसका सेप्टिक फैलता हुआ दिखाई दे रहा था, तो डॉक्टर किमी है हमारे गायनोकोलॉजिस्ट, उन्होंने उसका ऑपरेशन किया। ठीक है सर, पेशेंट का बच्चा मरा हुआ था जो घर वालों को दे दिया गया। ठीक है सर,
मृत बच्चा था, बच्चा
मृत मृत बच्चा पैदा हुआ था।
मृत बच्चा, मृत बच्चा सर आई यू डी था, जब आई थी तभी उसकी धड़कनें नहीं थी, वो घर वालों को सौंपा गया।
ठीक ठीक। आप लोगों ने क्या पहले बताया था, घर वालों को बताया
हाँ, ये सब
सर
था कि
चीजें प्रमाणित रूप से फाइलों में दर्ज है।
कंसर्न सब लिखी हुई है, लिखी हुई है सर, हम आपको दिखा सकते हैं।
नहीं है वो, हाँ,
ठीक है, कोई बात नहीं, हमें दिखा।
इसके बाद इसके बाद जब आपको जरूरत है तब दे देंगे।
जरूरत पे जब आ, उसकी इंस्पेक्शन होगा तो हम लोग दिखाएंगे।
उसके बाद मरीज की वेंटिलेटर पे रहा, सीरियस था, ब्लड चढ़े उसके, प्लाज्मा चढ़ा। उसके बाद पेशेंट रिकवर हुआ, थोड़ा थोड़ा रिकवर हुआ, घर वालों को होप लगी कि हमारा मरीज तो ठीक हो गया। ठीक है सर, हमने उसको,
तब भी मरीज के घर वालों को ये बताया गया था कि आपका मरीज अभी सुधार है, ठीक नहीं हुआ है।
ठीक है सर, मरीज को हमने कहा कि मरीज में दिक्कतें हैं परंतु अभी पूर्णतः सुधार नहीं कह सकते, अस्पताल में रहने की आवश्यकता है। मरीज के परिवारजनों के अनुरोध करने पर मरीज को जो जनरल वार्ड था वहां पे शिफ्ट किया गया अंडर the monitoring.
वार्ड
ठीक है,
वार्ड में वो शाम को सात बजे शिफ्ट हुआ। मरीज के तीमारदार पति और माताजी उनके साथ रही।
घर वालों ने,
सुबह अचानक पांच बजे सांस में कोई उसको दिक्कत हुई, जिसके लिए उनको तुरंत आई सी यू में शिफ्ट किया गया, इलाज किया गया, लेकिन क्योंकि धड़कन उनकी वापस नहीं आई तो उन्हें मृत घोषित किया गया।
आज सुबह डेथ हुई है।
आज सुबह दस तारीख के सुबह छह।
एक लड़का भी है ट्वेंटी
सर वो जिंदा है सर, आप चलिए वेंटिलेटर पे है सर,
अभी ये सर आप ही का
परिजन कह रहे थे
सर मैं आपको वही बताना चाह रही हूँ,
नहीं, परिजन, हाँ
हाँ,
मैं आपको वही बता रही हूँ सर, मैं पूर्णतः बता रही हूँ आपको, मैं वही बता रही हूँ।
एक एक का बात कर रहे हैं।
ये गायनाकोलॉजी डिपार्टमेंट का यानी कि गायनी डिपार्टमेंट का पेशेंट है सर। अन्य पेशेंट भी हमारे यहाँ भर्ती हैं, ठीक है सर।
प्रियंका
इसके बाद एक पेशेंट निमोनिया में मेरे पास आई थी जिसका आई यू डी ऑलरेडी था, जो डिलीवर नॉर्मल हो चुका था, हो गया आते ही साथ। उनका नाम था मिथिलेश। वो मेरे पास निमोनिया में आई थी, उनका लिवर फेलियर था। दोनों पेशेंट को कोरिलेट मत करिए, उनका लिवर फेल था, लिवर के एंजाइम
ठीक है।
गंभीर रूप से बीमार थी, इलाज के सारे जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स हैं वो फॉलो किए जा रहे थे।
बढ़े हुए थे, पेशाब कम आ रहा था, पेशाब नहीं आ रहा था, ठीक है सर। शुरुआत से डे वन से अनकॉन्शियस थी, वेंटिलेटर पे थी, यानी बेहोशी की हालत में आई थी, वेंटिलेटर पे थी।
दिमाग अथवा सांस सबके डॉक्टर देख रहे थे,
और उसको कल रात से उसके घर वालों ने दवा नहीं लाके दी थी।
मिथिलेश के साथ वालों
हम उनको लगातार, हमारे पास निगेटिव कंसर्न है, हम लगातार उनसे कह रहे थे कि आप दवा ला के दीजिए, दवा। जब वो दवा ला के नहीं लाए तो सुबह चार बजे सुबह चार बजे मैं आई हूँ और मैंने उनसे कहा आप छुट्टी कराइए, तुरंत उनका बिलिंग कराया।
वो ना छुट्टी करा रहे थे और ना दवा ला के दे रहे थे। चार बजे मैडम ने खुद आके देखा है मरीज को, बताया है मिथिलेश के साथ वालों को।
वो एक बार मुझसे अगर कह देते ये बात कि साहब हम पे पैसा नहीं है तो हम पहले छुट्टी कर चुके होते, पर उन्होंने कभी ये बात हमसे नहीं रखी।
उनने कहा प्रयास करिए, भगवान देख लेगा, बाकी आपका काम हमारा काम।
पेशेंट ने ये भी आरोप है, ये भी कहा गया कि आप कहीं से भी पैसा लाइए, जमीन बेच कर लाइए, लेकिन पैसा जमा करिए।
सर वो अभी क्रिटिकल है, उसका एच जी ओ टी सर ऐसा ऐसा कौन डॉक्टर कहता है सर, आप बताओ?
ये ऐसी कोई ये सब नहीं, ये सब बातें बिल्कुल बेसलेस हैं। एलिगेशन जो
अगर ऐसा है तो वो क्या पाँच दिन हो गए और उनका पैसा क्या जमा है वो भी आप पता कर लो, अगर हमने ये बात कही हो तो।
चार पांच दिन हो गए उनको सब हिलाते हुए, पांच तारीख से भर्ती है मरीज, उसका सारा इलाज चल रहा है, और आज के दिन अगर वो ऐसा कह रहे हैं सर, तो मतलब पांच दिन बाद तो कोई ऐसा नहीं कह सकता।
ठीक है सर, ठीक है सर, पाँच दिन में क्या पैसा जमा है वो आप पता कर लो।
टोटल कितने मरीजों की अगर डेथ हुई है, क्या बात करी जाए?
सर मैं आपको बता रही हूँ कि प्रियंका की डेथ हुई है ड्यू टू the disease, ठीक है सर।
ठीक है,
एंड जो मिथिलेश है उसकी दवाई वो लोग घर वाले नहीं ला के दे रहे थे। कल रात से मेरे पास कोई दवाई नहीं आई है, सुबह चार बजे उनकी छुट्टी की है मैंने। वो छुट्टी होने के बाद
मेडिसिन नहीं मिलने की वजह से।
मेडिसिन जितना हम लोग ने अपनी तरफ से कर सकते थे रात भर दवा लगाई।
छुट्टी होने के बाद हमने अपनी सारी दवाइयाँ लगाई, लेकिन हमारे पास हम भी कितनी लगा देंगे, पेशेंट सीरियस है, क्रिटिकली इल है, हम लगातार लगा रहे थे, तब मैंने आपको छुट्टी के लिए बोला।
और और कोई बात सर, और कोई बात पूछनी है?
आप इसको कंफर्म कर लीजिए जी
नहीं नहीं कोई बात नहीं, इसीलिए तो मैडम आपको
और सर मात्र दो ही मरीजों का डेथ हुई है।
जी। दूसरी बात, एक पेशेंट जो अवनीश की आप बात कर रहे हैं वो सीरियस है, उसको कल से, सुनिए सर, कल से कल से
अच्छा, उनके फादर बाहर खड़े थे, वही कह रहे थे कि डेथ हो गई।
अगर उस, उनको चेक करना है तो कल से उनको बता रखा है कि राममूर्ति आप जा सकते हो हायर सेंटर, जाके आपको और अच्छा इलाज मिल जाएगा।
राममूर्ति का मैंने ऑफर दिया हुआ है, ठीक है सर,
उन्हें मना कर रखा है।
कल से राममूर्ति के बारे में बता रखा है
तो क्या दिक्कत है, डेंगू है क्या है?
डेंगू है जिसकी वजह से लीवर कमजोर होकर फेल हो गया और बचने की उम्मीद एक से दो परसेंट है, ये बता चुके हैं
सर। डेंगू डेंगू लीवर उनका जो एंजाइम है वो सात हजार छः हजार ऐसे पहुंचे हुए हैं, उनको बता रखा है कि आप राममूर्ति ले जाइए, कल से बताया हुआ है, परंतु वो ले भी नहीं जा रहे हैं। यहाँ पे हमसे भी कह रहे हैं साहब हम कहाँ ले जाएंगे, क्या हो जाएगा, और ऊपर से आपको गलत news दे रहे हैं। वो अभी भी वेंटिलेटर में, आप देख सकते हो
Thank you madam.
ma'am total दो लोगों की मौत हुई है आज।
टोटल अभी तक।
सर। एक डेथ हुई है सुबह छः बजे और एक हुई है आठ बजे के आसपास, ठीक है सर।
ठीक है, thank you.